Hello friends, welcome to my channel. आपने को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी जरूर दबाइए। सभी लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ और आप हमारे ब्लॉग पर भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आइए जब हम बात करने जा रहे हैं RRB NTPC का जो Exam जो फॉर्म आया था लगभग एक साल पहले, और अब लगभग एक साल बीत जाने के बाद भी Exam की स्थिति वही की वही है, यानी अभी तक कुछ उस पर जो है कि अपडेट तक नहीं आया है कि Exam कब कंडक्ट करवाया जाएगा, क्या होगा नहीं होगा। जो है कि कैंडिडेट्स बहुत ज़्यादा परेशान हैं और उसको लेकर जो है कि बहुत सारे लोग जो है कि आ, सोशल मीडिया पर और बहुत तरह की बातें जो है पोस्ट भी हो रही है। आपको पता है कल ही कल या परसों जो है कि ट्विटर पर ट्रेंड कराया गया था NTPC के बारे में, और उन सभी चीज़ों को देखने के बाद ऐसा लगता है कि रेलवे ने थोड़ा बहुत संज्ञान लिया है। क्या संज्ञान लिया है उसकी हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे, प्लस Exam कब तक कंडक्ट हो सकता है उसके बारे में भी हम इस वीडियो में डिटेल से बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले ये आरआरबी भोपाल का है, भोपाल के बोर्ड के जो वेबसाइट उस पर आएंगे तो यहाँ पर एक अपडेट आया है, ठीक है, आज के ही डेट में। ये देखिए टेंडर नोटिस जो है कि सेंट्रल सेन वन टू थाउजेंड नाइनटीन का जो है कि दिया गया है। अब ये है आपका, ये है आपका टेंडर नोटिस, ठीक है, जो आरआरबी चेन्नई के द्वारा जो है कि जारी किया गया है। नोटिस को जो है कि चेन्नई की तरफ से जारी किया गया है। ये देखिए टेंडर नोटिस है RRB Chennai central zero one two zero two zero one nine E C A dated, ठीक है। ये वही है NTPC वाली वैकेंसी, आप देख सकते हैं। यहाँ देखिए detail centralise employed notice central one two thousand nineteen, यानी कि ये आपका यहाँ है, यह centralise employment notice central, ये NTPC नॉन पॉपुलर कैटेगरी का जो आपका ग्रेजुएट और अंडर ग्रेजुएट का वालों के लिए था, ये इसी का जो है कि स्पेशली टेंडर अब जाके निकला है। अब समझ में एक चीज नहीं आता है कि यही प्रक्रिया जो है आपको दिसंबर नवंबर के आसपास भी हुआ था, फिर उसका क्या हुआ इसके बारे में कोई पुख्ता जानकारी नहीं। उस समय भी इसी तरह जो Exam के लिए टेंडर नोटिस जो है कि अपलोड किया गया था और उसके बाद अब जाके फिर से ये टेंडर नोटिस जो है कि मतलब निकाला गया है। तो देख लीजिए इसमें एक्चुअल में क्या है, नेम ऑफ द वर्क आपका देख लीजिए, मतलब इंगेजिंग Exam कंडक्टिंग एजेंसी, ठीक है, CBT and all other related activities for NTPC के लिए, ठीक है, यहाँ पर सेंट्रल वन टू थाउजेंड नाइनटीन और railway recruitment board all over India. Approximate cost of the work, ये देखिए पूरा इतना सारा जो है कि पैसा जो है कि एक्सक्लूसिव ऑफ जीएसटी, यानी कि कम से कम आपको ये लगभग पच्चीस दो करोड़ है इक्यावन लाख पच्चीस करोड़ के आसपास जो है कि लमसम इसका है, ये आपका अप्रोक्सीमेट जो है कि कॉस्ट है, ठीक है। और नॉन रिफंडेबल जो है नॉन रिफंडेबल आपका कॉस्ट टेंडर टर्म ट्वेंटी थाउजेंड है। Address of the publishing officer ये आपका Egmore Chennai railway recruitment board है। उसका डिपॉजिट मनी है fifty lakhs. Completion period of the work two years. देखिए टू इयर्स का जो है कि इनका, इनके द्वारा जो है कि मतलब जो है कि करवाया गया है, ठीक है। तो ये हो गया। Last date for submission of written queries clarification है बारह तीन तक। उसके बाद प्री बीड होगा कॉन्फ्रेंस ट्वेंटी फोर थर्ड तक। उससे उसके बाद जो है कि रिस्पॉन्सेज क्लेरिफिकेशन है सेवन फोर तक। और लास्ट डेट टाइम जो है कि ई टेंडर ऑनलाइन है सोलह चार तक, ठीक है। और ओपनिंग जो है टेंडर ओपन किया जाएगा सोलह चार को। और उसी तरह से जो है कि आपका सारा चीज़ यहाँ पर जो है कि बहुत सा जो अपना उसका जो कंडीशन वगैरह है, टेंडर का जो कंडीशन वगैरह वो सब यहाँ पर दिया हुआ है। टोटल ऑफ ओवरऑल ये पूरा आपका मनी है, इतना सारा सब कुछ जो है कि दिया गया है। तो ये है आपके Exam की प्रेजेंट स्टेटस। अगर आप पूछेंगे कि अभी क्या चल रहा है तो ये चल रहा है, यानी कि अभी भी Exam कंडक्ट कराने में कम से कम अगर अप्रैल तक तो इसका प्रोसेस ही है, तो मई जून जुलाई कम से कम एक दो महीने उनको फाइनलाइज करने में भी लगेगा कम से कम, ठीक है। तो उसके बाद जो है कि वो फाइनलाइज होगा, उसके बाद सारा डाटा जो है कि जो भी कंपनी होगी उसके साथ सारा जो कलेक्टिव डाटा उसको दिया जाएगा, फिर वो जो है कि उस डाटे के साथ अपना पूरा जो है कि प्रैक्टिसाइज करेंगे और फिर उसके बाद जाके आपका जो है कि Exam लेने की प्रक्रिया शुरू होगी। अब सवाल ये उठता है, बहुत सारे लोगों के बीच क्वेश्चन होगा कि GROUP D का होगा पहले या NTPC का होगा। तो यहाँ जो तत्काल जो आपको दिख रहा है इससे साफ स्पष्ट है कि पहले Exam जो है NTPC का ही होगा, क्योंकि उसके लिए टेंडर वगैरह भी जारी कर दिया गया। और एक और चीज़ है, ये Exam जो है कि 2014-15 के बाद अभी तक कंडक्ट नहीं कराया गया है, तो उम्मीदतन ये Exam ही पहले कंडक्ट करवाया जाएगा। बात अगर GROUP D की करें तो आपको पता है अठारह वाला जो है कि अभी भी ज्वाइनिंग ही चल रहा है, अभी भी बहुत जगह जगह है कि ऑलरेडी कहीं कहीं वेटिंग लिस्ट है, वेटिंग लिस्ट क्लियर हो रहा है, मतलब ओवरऑल कहा जाए तो अभी भी वो प्रोसेस में ही ऑलमोस्ट GROUP D की जो है कि वैकेंसी है। तो मोस्ट प्रोबेबली है कि आपका पहले जो है Exam NTPC का ही कंडक्ट होगा।
मतलब हंड्रेड परसेंट कम से कम आप मतलब चांस बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका जो है कि NTPC का Exam कंडक्ट हो सकता है जुलाई, अगस्त, सितंबर, मतलब अगर ये सारी चीज़ें अगर प्रॉपर हुई, टाइम से हुई, तो कम से कम इस साल तो लास्ट तक भी तो Exam कंडक्ट करा ही लिया जाएगा एनी हाउ, क्योंकि इसका Exam भी चलेगा एक दो महीना, तो ऑलमोस्ट इस साल का पूरा ये टाइम जो है इनका सिर्फ पीटी में ही जाएगा, ठीक है। उसके बाद फिर मेंस भी होना है, आपको पता है इसमें कुछ पोस्ट पर टाइपिंग भी है, तो ये समझ लीजिए कि Exam कम से कम बीस, इक्कीस, इक्कीस तक पूरा जाएगा, इक्कीस भी पूरा चला जाएगा, और पता नहीं ज्वाइन कराते कराते बाईस भी चला जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से इसका पूरा प्रोसेस है और आप अंदाज लगा ले सकते हैं कि कितना टाइम इसको लगेगा Exam को कंडक्ट कराने में, कितना टाइम इसको कंप्लीट होने में लगेगा। तो अब क्या करना है, जो लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं वो प्रिपरेशन करते रहिए, दूसरा कोई यहाँ पर कुछ है नहीं, क्योंकि अभी तक इन्होंने कुछ क्लेरिफाई क्लियर कट दिया ही नहीं है कि कब Exam हो सकता है या फिर नहीं हो सकता है, ठीक है। तो ये आपका पूरा पूरा जो आपका मेन मोटिव था इस वीडियो का, प्रोसेस क्या है, अभी क्या चल रहा है, अपडेट, वो आप मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया। अब, अब आपको क्या करना है, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। आप वीडियो पर लाइक्स कर सकते हैं अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो, और अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching and best of luck.